Hello everyone, welcome to our channel PKP. आज की क्लास में हिंदी की कार्यपत्रक चार देखेंगे जो कि 3 अगस्त की है और Class 7 स्टूडेंट्स के लिए। आज आपका टॉपिक जो रहेगा वो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर रहेगा। बट इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे और आप सभी अपने वर्कशीट को कंप्लीट करें। बट साथ ही साथ आप चैनल को, आप वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर भी करें। सो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। पढ़िए और समझिए। बालक दौड़ता है, बालिका दौड़ती है। इसका मतलब बालक का अगर जेंडर चेंज हुआ तो क्या हो गया, बालिका हो गई। तो बालक क्या हो गया, पुल्लिंग हो गया। बालिका क्या हो गई, स्त्रीलिंग हो गई। दादाजी अखबार पढ़ते हैं, दादी जी अखबार पढ़ती हैं। तो दादाजी क्या हो गए, पुल्लिंग हो गए। दादी जी क्या हो गई, स्त्रीलिंग। नायक अभिनय कर रहा है, नायिका अभिनय कर रही है, यानी कि यहाँ हीरो और हीरोइन की बात हो रही है। तो ये हो गए क्या, पुल्लिंग, और नायिका क्या हो गई, स्त्रीलिंग। छात्र कविता सुनाता है, छात्रा कविता सुनाती है, ठीक है, तो ये हो गया पुल्लिंग, ये हो गया स्त्रीलिंग। ऊपर लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्द बालक, दादाजी, नायक और छात्र पुरुष जाति का बोध कराते हैं तथा बालिका, दादी जी, नायिका और छात्रा स्त्री जाति का बोध कराते हैं। अतः पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्दों को पुल्लिंग और स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्दों को स्त्रीलिंग कहते हैं। तो यहाँ पर आपको उदाहरण दिया हुआ है, जैसे पुल्लिंग शब्द में लेखक, पुत्र, मुर्गा, मामा, शेर, मोर इत्यादि आ जाते हैं, जबकि स्त्रीलिंग शब्द में देखिएगा लेखिका, पुत्री, मुर्गी, मामी, शेरनी, मोरनी इत्यादि आ जाते हैं। इसमें फीलिंग कैसे आ रही है, प्रोनाउंसिएशन में ई की आती है, जबकि इसमें किसकी आती है, आ की आती है, लेखक, ठीक है, आ की आती है। हिंदी व्याकरण में केवल दो लिंग, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग होते हैं, नपुंसक लिंग इसमें नहीं आता है। आइए देखें आपने क्या सीखा। घोड़ा का क्या हो जाएगा यहाँ पर, घोड़ी। रस्सा का रस्सी, बूढ़ा का बूढ़ी, बंदर का बंदरिया, देवर का देवरानी, हाथी का हथिनी, शिक्षक का शिक्षिका, श्रीमान का श्रीमती, युवक का युवती, ठीक है, अभिनेता का अभिनेत्री, अभिनेत्री।
ठीक है, अभिनेता का अभिनेत्री। ठीक है, तो इस तरीके से आपको लिख लेना है। घोड़ा का घोड़ी, रस्सा का रस्सी, बूढ़ा का बूढ़ी, बंदर का बंदरिया, देवर का देवरानी, हाथी का हथनी, शिक्षक का शिक्षिका, श्रीमान का श्रीमती, युवक का युवती और अभिनेता का अभिनेत्री। ठीक है, तो ये है इन शब्दों के स्त्रीलिंग। खाली स्थान को रेखांकित शब्द के लिंग बदलकर भरिए। जैसे रमेश के एक पुत्र और एक पुत्री है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? पुत्री आ जाएगा। चिड़ियाघर में एक शेर और एक शेरनी रहती है, तो यहाँ पर क्या फिल करेंगे हम? शेरनी फिल करेंगे। ठीक है, स्कूल में माता और पिता, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? पिता। माता और पिता दोनों को बुलाया है। ठीक है, घर में चूहा और चूहिया, तो यहाँ पर क्या होगा? चूहिया हो जाएगा। चूहा और चूहिया दोनों घूम रहे हैं। राजा के नौ महल में नौकर और नौकरानी दोनों थे। ठीक है, ये शेरनी आपका ये इस तरह नहीं है जैसा आप समझ रहे हैं, इसको ऐसा लिखना है। ठीक है, शेरनी। ठीक है ना, तो रमेश के एक पुत्र, तो पुत्र का लिखना है पुत्री, शेर का शेरनी, माता का पिता, चूहा का चूहिया और नौकर का नौकरानी, यानी कि जो रेखांकित शब्द थे उनके लिंग बदलने थे। ठीक है, तो नोट कर लिया आप सभी ने। सो आई थिंक आप सभी को समझ आ गया होगा व्याकरण का ये स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। कोई डाउट आता है कमेंट सेक्शन में मैसेज करें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching.